जय हिंद दोस्तों, देखिए बीएसएफ में एक नई भर्ती दोस्तों निकल के आ चुकी है, जिसके लिए ऑनलाइन अप्लाई दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि ओपनिंग डेट 22 अप्रैल 2023 इसका ऑनलाइन चालू होगा और क्लोजिंग डेट दोस्तों 12 मई 2023 को लास्ट हो जाएगा। दोस्तों कौन कौन से पोस्ट के लिए वैकेंसी निकल रही है, क्या क्या योग्यता है, आपको हम पूरा नोटिफिकेशन अभी दिखाएंगे, तो आप लोग वीडियो पर लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि advertisement for recruitment of the post head constable, radio operator, radio mechanic in BSF communication setup for the year 2023। ठीक है, तो यहाँ पर रेडियो ऑपरेटर का दोस्तों बम्पर भर्ती निकल के आ गया है। टोटल सीट दोस्तों यहाँ पर 247 निकाला गया है, तो आपको ए टू जेड यहाँ पर जानकारी देंगे। देखिए दोस्तों, vacancy notified for the male and female दोनों इसको अप्लाई कर सकते हैं। देखिए एचसी यानी हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर का 217 सीट है और यहाँ पर दोस्तों रेडियो मैकेनिक का टोटल 30 वैकेंसी है। टोटल कितना हो गया दो सौ सैंतालीस। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद दोस्तों पे स्केल की बात करेंगे तो यहाँ पर वेतन देख सकते हैं, लेवल 4 का आपको वेतन यहाँ पर दिया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आपका 25,500 से लेकर के 81,100 के बीच सेवेंथ सीपीसी आपका दोस्तों यहाँ पर सैलरी आपको दिया जाएगा। अब बात करेंगे एज लिमिट की कि आपका उम्र सीमा कितना होना चाहिए, तो कम से कम आपका 18 साल आपका होना चाहिए और मैक्सिमम 25 ईयर्स। ये हो गया जनरल कैटेगरी का। ठीक है, और आपका एज काउंट करेगा 12 मई 2023 तक आपका एज हो जाना चाहिए। ठीक है, और यदि आप दोस्तों एससी, एसटी, ओबीसी कैटेगरी से हैं तो आपको एज में रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। यदि आप दोस्तों ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो आपको 3 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। यदि आप एससी एसटी कैटेगरी से हैं तो आपको 5 साल का एज में रिलैक्सेशन यानी छूट देखने को मिल जाएगा। अब बात करेंगे कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, तो देखिए दोस्तों BSF head constable, radio operator और रेडियो मैकेनिक की सबसे बेस्ट तैयारी के लिए आप लोगों को एसके पब्लिकेशन का किताब ले लेना है। एसके यानी दोस्तों श्री कृष्ण पब्लिकेशन का मार्केट में सबसे बेस्ट बुक है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इनका प्रैक्टिस पेपर भी आता है, जिसपे आपको टोटल 25 पेपर मिल जाएगा, जिससे आपको आइडिया लगेगा कि एग्जाम में कैसा क्वेश्चन आने वाला है। ठीक है, और इनका सारा किताब जो है दोस्तों नए पैटर्न और नए सिलेबस के आधार पर है, तो आप इसको लेकर के बेस्ट तैयारी कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों एसके पब्लिकेशन की बीएसएफ की इंग्लिश मीडियम की भी किताब आती है, तो यदि आप इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी हैं तो आप इसको ले सकते हैं, या हिंदी मीडियम के विद्यार्थी हैं तो हिंदी वाला आप ले सकते हैं। इंग्लिश में भी दोस्तों आपको 25 पेपर यहाँ पर मिल जाएगा। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में बुक का लिंक हम दे देंगे, आप उसको वहां से भी ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप इसको नज़दीकी मार्केट से ले सकते हैं। एसके पब्लिकेशन का दोस्तों BSF head constable radio operator का सबसे बेस्ट बुक है। अब बात करेंगे कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, तो देखिए दोस्तों सबसे पहले हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर और रेडियो मैकेनिक की बात करेंगे तो इस पर आपका ट्वेल्थ क्लास पास होना चाहिए, जो कि टेन प्लस टू सिस्टम पर हो। ठीक है, टेन प्लस टू पैटर्न के हिसाब से आपको ट्वेल्थ क्लियर होना चाहिए विथ एग्रीगेट 60% मार्क्स। आपका टोटल जो मार्क्स है वो कितना होना चाहिए, 60% आपका टोटल होना चाहिए।
इन देखिए फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स, ठीक है। अथवा यदि आपका ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो आपका लिखा है कि matriculation with two years industrial training institute, ठीक है। यानी यदि आपका ये नहीं है, इंटर साइंस नहीं है, तो आपका मैट्रिक के साथ साथ दो साल का दोस्तों यहाँ पर आईटीआई आपका होना चाहिए। समझ में आ गया। आगे लिखा है कि in this regard see advertisement notice. अब दोस्तों सवाल है कि आप इसको अप्लाई कैसे करोगे, तो देखिए ये बीएसएफ का ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों, यहाँ से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बाईस अप्रैल दो हज़ार तेईस से इसका ऑनलाइन चालू होगा, तो उस दिन से आप ये जो ऑफिशियल वेबसाइट दिया गया है बीएसएफ का, ठीक है, इससे आप फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। और जिस दिन दोस्तों फुल डिटेल में विज्ञापन आ जाएगा, हम आप लोगों को हाइट, चेस्ट, रनिंग वगैरह सब चीज़ के बारे में जानकारी दे देंगे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और जो किताब हम बताएं आप उसको ले लीजिएगा और इसकी तैयारी में दोस्तों लग जाइएगा। आप यहाँ पर डेट भी देख सकते हो, दोनों डेट दिया गया है। बाईस अप्रैल को फॉर्म आ रहा है और बारह मई को ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करेंगे दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर पूरी चीज़ें समझ में आ गई हैं। इसके अलावा हम बोर्ड पर भी दोस्तों आप लोगों को वीडियो बना करके दे देंगे, अच्छे से समझा देंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।